इंदिरा गांधी का जन्म 19 नवंबर 1917 को इलाहबाद उत्तर प्रदेश के आनंद भवन में एक संपन्न परिवार में हुआ था इनका पूरा नाम है इंदिरा प्रियदर शनी गांधी इनके पिता का नाम जवाहरलाल नहरू और दादा का नाम मोतिलाल नहरू था पिता एवन दादा दोनों वकालत के पेशे से संबंधित थे और देश की स्वाधीनता में इनका प्रबल योगदान था इनकी माता का नाम कमला नहरू था जो दिल्ली के प्रतिष्थित कॉल परिवार की पुत्री थी इंदिरा जी का जन्म ऐसे परिवार में हुआ था जो आर्थिक एवन बौधिक दोनों द्रिष्टी से काफी संबंध था अतह इन्हें आनंद भवन के रूप में महलनुमा आवास प्राप्थ हुआ इंदिरा जी का नाम इनके दादा पंडित मोतिलाल नहरू ने रखा था यह संस्कृतनिष्ट शब्ध है जिसका आशे है तांती, लक्ष्मी, इवं शोभा इनके दादा जी को लगता था कि पौत्री के रूप में उन्हें मा लक्ष्मी और दुर्गा की प्राप्ती हुई है पंडित नहरू ने अत्यंत प्रिय देखने के कारण अपनी पुत्री को प्रिय दर्शिनी के नाम से संबोधित किया जाता था चून की जवाहरलाल नहरू और कमला नहरू स्वयम बेहद सुन्दर तथा आतरशक व्यक्तित्व के मालिक थे इस कारण सुन्दर्ता के मामले में ये गुन सूत्र उन्हें अपने माता पिता से प्राप्त हुए थे इन्ही एक धरेलू नाम भी मिला जो इंदरा का संक्षिप्त रूपिंदू था इंदरा गांधी की फिरोज के साथ पहली मुलाकात कहा जाता है फिरोज और इंदरा की मुलाकात मार्च 1930 में हुई थी तब आजादी की लड़ाई के दौर में एक कॉलेज के सामने धरना दे रही कमला नहरू बेहोश हो गई थी और फिरोज गांधी ने उनकी देखभाल की थी मिलने का यह सिलसिला काफी आगे तक गया कहा जाता है फिरोज कमला नहरू की तबियत जानने के लिए उनके घर जाया करते थे इसी बहाने उनकी मुलाकात इंदरा गांधी से भी हो जाती थी 1936 को जब कमला नहरू का देहांत हुआ तब भी फिरोज गांधी उनके पास थे फिरोज गांधी के भीतर सेवा और सम्वेदना का आत्मिय तत्व था यही वजय थी कि योवा इंदिरा उनकी और आकर्शित हुई इलाभाद में रहने के दौरान फिरोज गांधी के रिष्टे नहरू परिवार से बेहद मधोर हो गए थे वे अक्सर आनंद भवन आते जाते थे 1942 में दोनों ने शादी कर ली हालांकि नहरू इस शादी के खिलाफ थे लेकिन बाद में वो मान गए पार्सी परिवार के फिरोज और हिंदू परिवार के इंदिरा के बीच संबंध से उन बिनों भारतिय राजनीती में भूचाल ना आ इसलिए महात्मा गांधी ने उन ही गांधी सरनेम दिया 1942 में फिरोज और इंदिरा की शादी हिंदू रीतिरिवाजों के अनुसार हुई इस तरह इंदिरा के नाम में भी गांधी सरनेम जुल गया वो इंदिरा गांधी हो गई और फिर दोनों की संतानों के नाम में भी गांधी सरनेम जुड़ा इंदिरा के दोनों बेटों राजीव गांधी और संजय गांधी की पत्नी बच्चों के नाम में भी गांधी सरनेम जुड़ा फिरोज इंदिरा का रिष्टा क्यों खराब हुआ फिरोज इंदिरा दुनिया से लड़ जगड करेक हुए लेकिन साल भर के भीतर ही दोनों में अन्बन शुरू हो गई इंदिरा ने फिरोज के बजाए अपने पिता के साथ रहना शुरू कर दिया इसमें कहीं न कहीं दोनों की पुष्ट भूमी की बड़ी भूमिका रही होगी फिरोज जहां सामान्य परिवार से आते थे वहीं इंदिरा के पिता और दादा मोतिलाल नहरू नामी रखील प्रे उस वक्त नहरू भले ही प्रधान मंत्री नहीं थे लेकिन उनका रहन सहन राजसी ही था यहीं परवरिश दोनों के रिष्टों के बीच आई होगी क्यूंकि फिरोज अक्खर स्वभाव के थे इसकी जहलत शादी के कुछ साल बाद के एक वाक्य से भी मिलती है फिरोज अपने दोनों बेटों राजीव और संजै को बधाईगिरी सिखा रहे थे तब ही वहाँ उनके दोस्त पहुँचे और कहने लगे कि ये दोनों इतने रईस हैं इन्हें बधाईगिरी सीखने की क्या जरूरत फिरोज ने कहा राईस इनकी माँ है बाप नहीं इसलिए मैं अपने बेटों को मेहनत में जुरी सब सिखा रहा हूँ ताकि कल को इन पर कोई मुसीबत आए तो ये अपना गुजर बसर आसानी से कर सकी इन्दिरा जब अपने पिता के साथ रहने चली गई तो फिरोज का नाम कई महिलाओं के साथ जोड़ा जाने लगा कहा जाता है कि इसकी वजह उनका अकेला पन था वह खुबसूरत थे बोलने में उनका कोई सानी नहीं था आसी मजाप भी अच्छा कर लेते थे ऐसे में महिलाएं उनकी ओर खीची चली आती नहरू कैबिनेट की मंत्री तारकेश्वरी सिन्हा से फिरोज की नजदी किया काफी चर्चा में रही इंदिरा इसी वजह से तारकेश्वरी को काफी नापसंद करती थी नहरू परिवार की एक लड़की नैशनल हेरल्ड में उनके साथ काम करती थी उसके साथ भी फिरोज के रिष्टों के बारे में अफवाहे उड़ी फिरोज के करीबी मित्रों का भी मानना था कि वो महिलाओं के मामले में काफी गिलेत थे इन सारी बातों ने जाहिर तोर पर नहरू को काफी विचलित किया इसी बीच फिरोज की लखनव में एक मुस्लिम मंत्री की बेटी से नजदी की काफी बढ़ गई तहा तो यहां तक जाने लगा था कि फिरोज उससे शादी करने के लिए इंदिला को तलाक देने को भी तयार हो गए थे ऐसे में प्रधान मंत्री नहरू ने अपनी बेटी और दामाद को समझाने के लिए किद्वाई को बेजा काफी मांग मनौबवल के बाद यह मामला सुलचा इसके बाद से ससर दामाद के बीच की खाए और चोड़ी हो गई नहरू भले ही फिरोज का नापसंद करते थे लेकिन वो उनकी ताकत को अच्छे से जानते थे पूर्व प्रधानमंत्री मुरार जी देशाई ने अपनी आत्म कथा दस्टोरी ओफ माई लाइफ ने लिखा है कि दू या तीन बार ऐसे मौके आए जब नहरू कुछ फैसले लेने से घबराए क्यूंकि उन्हें डर था कि इससे फिरोज नाराज हो सकते हैं फिरोज होट पेशेंट थे उन्हें साल 1957 में पहली बार दिल का दौरा पड़ा उसके बाद उनकी सेहत लगातार बिगरती गई इंदिरा गांधी को 7 सितंबर को 1907 को पता चला कि फिरोज को फिर दिल का दौरा पड़ा है और उनकी तबियत बहुत नाजुक है फिरोज रह रहकर बेहोश हो जाते होश में आने पर एक ही सवाल पूछते इंदू इंदिरा गांधी तहां है इंदिरा तुरंथ वेलिंग्टन होस्पिचल गई जहां फिरोज का इलाज चल रहा था वो पूरी रात उनके बगर में बैची रही अगले दिन सिबह 8 बजे के करीब फिरोज में आखिरी सांस ली उनकी मौत पर उमडी वील को देखकर नहरू ने कहा था मुझे नहीं पता था कि लोग फिरोज को इतना पसंद करते हैं इंदिरा गांधी ने भी इस परिवर्तन को लक्ष कर लिया था पंदित नहरू के बाद लाल बहादोर शास्त्री जधानमंत्री बनाए गए उन्होंने कॉंग्रस संगठन में इंदिरा जी के साथ मिलकर कार्य किया था शास्त्री जी ने उन्हें सूचना एवं प्रसारन मंत्राले सौपा अपने इस नए दायत्व का निर्वहन भी इंदिरा जी ने कुशलता के साथ किया यह जमाना बनाया तथा उसने गुनात्मक अभिवरुद्वी की 1965 में जब भारत पाकिस्तान युद्धा हुआ तो आकाश्वानी का नेट्व कितना मुखर था कि समस्त भारत उसकी आवाज के कारण एक जुठ हो गया इस युद्धा के दोरान आकाश्वानी का ऐसा उप्योग हुआ कि लोग राष्ट्रियता की भावना से उत्प्रोथ हो उठे भारत की जनता ने यह प्रदर्शत किया कि संकट के समय बेसब एक जुठ है और राष्ट्र के लिए तन मन धन अरपन करने को तैयार है राष्ट्र भक्ति का ऐसा जज़बा स्वतंत्रता संग्राम के दोरान भी देखने को नहीं प्राप्त हुआ था इंदिरा गांधी ने युद्धा के समय सीमाओं पर जवानों के बीच रहते हुए उनके मनोबल को भी उचा उठाया जबकि इसमें उनकी जिन्दगी को भारी खत्रा था तश्मीर की युधा ग्रस्त क्षेत्रों में जाकर जिस प्रकार उन्होंने भारतिय सैनिकों का मनोबल उचा किया उससे ये जाहिर हो गया कि उनमें नित्रित्व के वही गून है साथ ही साथ उन्हे सितंबर 1967 से मार्च 1997 तक के लिए परमानु उर्जा मन्तरी बनाया गया उन्होंने 5 सितंबर 1967 से 14 फरवरी 1979 तक विबेश मन्त्राले का अतिरिक्व प्रभार संभाला श्रीमती गांधी ने जून 1970 से नवंबर 1973 तक ब्रह मन्त्राले और जून 1972 मां 1977 तक अंतरिक्ष मामले मन्त्राले का प्रभार संभाला जन्वरी 1980 से वो योजन आयोग की अध्यक्ष रही 14 जन्वरी 1980 में वे फिर से प्रधान मंत्री बनी श्रीमती इंदिला गांधी कमला नहरू स्मृती अस्पताल गांधी स्मारक निदी और कस्तूरबा गांधी स्मृती न्यास जैसे संगटनों और संस्थानों से जुड़ी हुई थी वे स्वराज भवन न्यास की अध्यक्ष थी 1955 में वह बाल सहयोग, बाल भवन बोड और बच्चों के राष्ट्रिय संग्रहालय के साथ जुड़ी श्रीमती गांधी ने इलाहबाद में कमला नहरू विद्यालय की स्थापना की थी वह, 1966 माइनस सथातर में जवाहर लाल नहरू विश्व विद्यालय और पुर्वोत्तर विश्व विद्यालय जैसी कुछ बड़ी संस्थानों के साथ जुड़ी रही उन्होंने दिल्ली विश्व विद्यालय न्यायालय 1960-64 में युनेसको के भारतिय प्रतिनिधिमंडल 1960-1964 में युनेसको के कार्यकारी बोल्ड और 1962 में राष्ट्रिय रक्षा परिशद के सदस्य के रूप में कार्य किया वोर संगीत नाटक अकादमी राष्ट्रिय एकता परिशद हिमालायन पर्वता रोहन संस्थान दक्षिन भारत हिंदी प्रचार सभा नहरी उस्मारत संग्रहालय उस्तकालय समाज और जवाहर लाल नहरी उस्मृती मिदी के साथ जुडी रही पधनमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या 31 अटूबर 1984 को नई दिल्ली के सफदरगंज रोडस थे तुनके आवास पर सुबह साधे 9 बजे की गई थी अप्रेशन ब्लू स्टार के बाद उनके अंगर क्षकों वेंट सिंग और सत्वंट सिंग ने गोली मार कर उनकी हत्या की थी दोस्तों इस दिन हमने भारत माता को खो दिया था इंदिरा गांधी की कहानी वैसे तो बहुत लंबी है पर हमने कुछी शब्दों में इस कहानी को आप लोगों को बताने की कोशिश की है उसकी जीवनी इतनी लंबी है कि छोटी मोटी वीडियो में तो उसकी जीवनी आही नहीं सकती वीडियो ज्यादा लंबी ना हो इसलिए हम वीडियो को अपनी को यही विराम देते हैं आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सबस्क्राइब जरूर करना इसी के साथ भन्यवाद मिलते हैं अगरी वीडियो में